उस इंसान को दरपाना बहुत ही आसान होता है जो इंसान विचार आपको रियल में प्यार करता है क्योंकि आपके कुछ करने से ना करने से उनको बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है लेकिन आप उस इंसान को जलाना चाहते हो जो आपका एक्स है यानि कि आपका एक्स पार् पार्टनर को जिनको आपकी परवाह नहीं उनको जलाएं जा सकता है उनको तरपाया जा सकता है तो मेरा जवाब है कि डेफेनेटलि आप ये काम कर सकते हो देख़ा आपका एक्स पार्टनर तीन चीजों से जल सकता है पहली चीज अगर आप निवाफ में बहुत जाजा है горए हो और तेसरी चीज आपको ऐसी हरकत करते हो को समझ में मिला था रहे हो तुम ओंछा है बहुत जळा-स आपका गर्वाहन लोग साथ होते हें लेक सांता है वह और रहा है ना उसे फिम्हें लगता है कि कि यार उन्होंने आपको छोड़ा उसके बाद आप तो उसके भी आगे निकलते तो इस तरह से आपको कुछ SMS टेक्स मेसेज करना है और इससे आपका एक्स पार्टनर बहुत ज़्यादा जल जाएगा तो कैसे आप अपने एक्स पार्टनर को जलाएंगे सबसे पहला टेक्स म परेसाई थी लेकिन मुझे लाइब का मिनिंग समझ मैं अब मुझे पता चला कि लाइब कितनी ब्यूटिफूल होती है लाइब में कितनी हैपीनेस होती है इंडिया थी जो प्यार में अपनी लाइब को बरबाद करने के लिए चली थी अच्छा किया तुने मुझे छोड़ और दिरे-दिरे में तेरे प्यार से मुखन कर गी लेकिन अब मैं अपनी लाइफ में बहुत ही ज्यादा खुश हूं यहां पे आपकी हैपीनेस तो दीखें और एक और बात कि आपनी लाइफ को एंज्योई करे हो आप अपनी लाइफ में कुछ ग्रो कर रहे हो तो लोगों को आपकी happiness से तो problem 100% होता है और अपने ex-partner की happiness से लोग चलते हैं दूसरी जीजिए आप अपने दोस्तों के साथ party करते होगे कहीं बार घुमने जाते होगे खाना पीना आप मोज मस्ती करते हो अपने family के साथ भी आप पूरी तरह से मोज मस्ती या बाहर जाते यह सारे चीज उसको इसे fix कर कर को कि वाय यार क्या life है मजा होगी जब मैं तेरे प्यार में थी यार ना मुझे अपने दोस्त दिखते थे ना अपनी family मैं तो प्यार के लिए पागल थी प्यार बिल्कुल बखवास सी जोती है इसमें life होती है सिब दूख होता है पेन होता है लेकिन जो य I love my life देखो दोस्त सबकी life में होती फेमेली सबकी life में होती है लेकिन हर किसी की life इतनी बेटर नहीं होती जो आप बता रहे हो उसे ठीक है तो मुझे बताने की जरूरत नहीं कि आपके एक्स का क्या expression होगा बहले हुँ आपको कहे कि यार मुझे कोई परवानी तेरे लिए अंदर से लग पड़ी हो तीसरा और सबसे important point जहां पर आपका ex मतलब जल नहीं पुरा का पुरा हांग बन जाएगा आपको अपने पार्टर को यह बताना है कि यार जब मैं तेरे साथ relation में थी ऐसे आप उनको fix के जादे SMS करते हो कि जब मैं यह साथ relation में थी तब मेरी life में मैं एक ही फोकस है कि गोल था अपना प्यार तुमे अपना relation और कुछ नियुक्त में निकलने के बाद मुझे कुछ हुआ कि याप में कुछ करता हूँ या कुछ करती। उसके बाद मैंने अपने करियर के और ध्यान दिया अपनी life में कुछ बढ़ने का गोल बना अब मुझ पार्टर को रियल वाली तकलीफ होगी तो आप वहां पी उसे दिखा सकते हो जला सकते हो आपको कहना चाहिए कि प्यार यार बिल्कुल बखवास है अपने करियर पर मेनद करता है तो यह कभी वेस्ट नहीं जाती आपको पेसा मिलता है लाइप की हर खुचिया में लोग सामन परफेक्ट फेमेली फ्रेंड है है अपने को इंजोई कर सकते हो लेकिन इनसान की लाइप में कहीं ना कहीं तकलीफ तो होती है आपके एकस पार्टनर का कितना भी अच्छा रिलेस्ट बले भन गया होगा लेकिन वह इतना खुश नहीं होगा जितना आप बता रहे हो आप उसको बता रहे हो कि आप अमनी लाइफ में कितना खुश है आप उसे थाइंक्यू बोर रहे है कि यार तुमने कमाल कर दिया मुझे छोड़के वीडियो पसद आये तो इसे लाइक करना पड़ेगा आपको ठीक है इसके बारे में बताना चाहते हो बिंदास कोमेंट करके लेगे इसलिए चैनल को सब्क्राइब पर दो और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेर करना बिल्कुल भी मैं परना थाइंक्यू सब्सक्राइब रिग्लर नोटिक्टेशन को सब्सक्राइब बिल्बटर में प्रिस्टेइब